Welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं sadabahar plant के बारे में। ये sadabahar का पौधा है, इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है, सदा फूली, सदा पुष्पी और भी बहुत सारे इसके नाम हैं, बारहमासी वगैरह। ये एक ऐसा पेड़ है, इसके फूल जो हैं बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और बारह महीने इसमें फूल निकलते हैं। साथ ही साथ जो ये पौधा है बड़े कमाल का होता है, इसके पत्ते भी बहुत हमारे काम के होते हैं और इसकी पत्तियां भी, साथ ही साथ इसकी जड़ भी, यानी कि पूरा का पूरा पौधा हमारे बहुत ही काम का होता है। मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ इसकी बहुत ही ज़्यादा हैं, खासकर इसे बोलते हैं कि budhapa रोकने के लिए जो है बहुत सारे रिसर्चेस में पाया गया है कि हमारी स्किन को जवान रखता है, यानी हमारी स्किन को बढ़िया रखता है, बालों को काला रखता है। इसी के साथ साथ डायबिटीज़ वगैरह के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और बहुत तरह से इसका यूज है, यानी कि इसके बहुत ही ज़्यादा अनलिमिटेड एकदम औषधीय गुण हैं, यानी कि मेडिसिनल बेनिफिट्स हैं। इसके पत्ते भी जैसे कि मैंने बताया, तो इसके पत्ते जो है डायबिटीज़ के लिए, डायबिटीज़ के जो लोग हैं उन्हें जो है पत्तियों को रोज़ सुबह जो है खाली पेट दो से तीन sadabahar की पत्तियों का चबा चबा कर उपयोग करने से उन्हें जो है मधुमेह में यानी डायबिटीज़ में, शुगर में बहुत ही आराम मिलेगा। sadabahar के पत्ते नियमित रूप से लेने से एक सप्ताह आप इसे ट्राई कीजिए। सुबह इसकी ताज़ी ताज़ी दो तीन हरी पत्तियां चबाइए खाली पेट, फिर आप अपना शुगर लेवल चेक करवाइए। अगर आपको फ़ायदा लगता है तो आप एक सप्ताह के बाद भी इसे जारी रख सकते हैं। chehre ke Daag जो होते हैं, मुहासे होते हैं, झाइयाँ होते हैं, बड़े बड़े मुहासे भी होते हैं, pimples जिन्हें हम बोलते हैं, उन्हें दूर करने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आपको कुछ नहीं करना होता है, बस इसकी पत्तियों को लेना होता है, अच्छी तरीके से धुल करके पत्तियों का रस निकालना होता है। पत्तियों का रस आप मिक्सी में भी निकाल सकते हैं, सिलबट्टे वगैरह में भी कूट करके रस इसका निचोड़ करके लगा सकते हैं। अपने मुहासों में, चेहरे पर जहाँ जहाँ भी कील मुहासे हों वहाँ लगा लें। पंद्रह मिनट तक उसको ऐसे ही सूखने दें, अच्छे से रहने दें और फिर इसके बाद बढ़िया ठंडे ठंडे पानी से अपना मुंह धो लें। ऐसा करने से आपके जो मुहासे हैं उनका साइज़ धीरे धीरे छोटा होने लगता है, वो दबने लगते हैं। अगर किसी भी प्रकार की एलर्जी वगैरह है तो इसकी पत्तियों को पीस कर उसका जो पेस्ट बनता है उसे लगाने से एलर्जी में बहुत ही हद तक आराम जो है दोस्तों मिलता है। साथ ही साथ जो पाइल्स होती है, जिसे बवासीर बोलते हैं, इसमें जो sadabahar के फूल हैं उन्हें उनका जो है बहुत ही बढ़िया उपयोग है। जो इनका मेडिसिनल जो यूज़ है वो ये है कि sadabahar की फूल और पत्तियों को दोनों को मिला करके इसका पेस्ट बनाकर लगा लेने से बवासीर में यानी पाइल्स में आराम मिलता है। कील मुहासे जो है दोस्तों सभी लोगों की बहुत ही आम प्रॉब्लम होती है, आप एक बार ज़रूर लगा करके देखिएगा। कील मुहासे झाइयाँ हो गए, चेहरे पे जो काले काले दाग धब्बे होते हैं, उससे जो है आपको बहुत हद तक निजात मिलेगी। आप इसे लगा करके देखिए। बाल झड़ने जैसे बोलते हैं ना कि बुढ़ापा रोकता है, तो अगर हमारी स्किन चमकती रहे, बाल काले रहें तो ऑब्वियस सी बात है हम बूढ़े नहीं लगेंगे। तो बाल झड़ने से भी ये रोकता है। तो अगर आपके भी बाल झड़ते हैं, बहुत ज़्यादा सफ़ेद होने लगे हैं बहुत ही कम उम्र में, तो आपको क्या करना है कि sadabahar के फूल ले लीजिए या फिर पत्तियाँ ले लीजिए, इन्हें कूट करके इनका पेस्ट जैसा बना लीजिए। थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हैं और जहाँ जहाँ जो है आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं उनकी जड़ों के पास में जाकर इन्हें लगा लीजिए। और इस तरह से करने पर जो आपके बाल हैं वो काले होने लगते हैं। और इसके बाद में आपको उन्हें आधा घंटा तक लगा रहने दें, फिर पानी से धो लें। या फिर आप बालों के लिए एक और काम कर सकते हैं कि sadabahar की पत्तियों को पानी में उबाल करके इस पानी से अपने बाल धोएं, तो उससे भी जो है आपके जो बाल हैं वो काले होना शुरू हो जाते हैं। सबसे जो सरल उपाय है बालों के लिए वो यही है कि पेस्ट बना लें, पत्तियों का पेस्ट बना लें अच्छी तरीके से धो करके और उस पेस्ट को आप लगा लें। हफ्ते में दो बार ऐसा आप कर सकते हैं, दो से तीन बार हफ्ते में कर सकते हैं। जब भी आपको फुर्सत लगे पेस्ट बनाइए। जहाँ जहाँ आपके बाल जो है दोस्तों सफ़ेद हैं वहाँ पर आप जो है लगा लें इसे और अच्छी तरह से धो डालें, उससे आपके बाल जो है ब्लैक होना शुरू हो जाएंगे। अगर कम काले हैं बाल, कुछ लोगों के नेचुरली ही कम काले होते हैं, तो उनके जो बाल हैं वो एकदम बढ़िया काले हो जाएंगे, बहुत ही अच्छे अच्छी बालों में शाइनिंग भी आ जाती है। कई बार दोस्तों ऐसे होता है कि आपकी स्किन में कहीं हाथ में या पैर में खुजली सी होने लगती है, एलर्जी जैसी होने लगती है, तो जब हम sadabahar की पत्ती को तोड़ते हैं तो थोड़ा एक दूध जैसा निकलता है पदार्थ। तो जहाँ पर भी आपको खुजली होती हो, बार बार इचिंग हो रही हो, वहाँ आप ये लगा लें दो बार, तो जो खाज खुजली की प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाती है। साथ ही साथ कई कई बार ऐसा होता है कि ततैया वगैरह काट लेते हैं, कीड़े काट लेते हैं, तो ऐसा करने में भी आप यहाँ sadabahar के जो फूल हैं इन्हें कुचल करके इनका रस लगा सकते हैं, इससे बहुत आराम मिलता है। तो ये दोस्तों फूल फूल या फिर इसकी पत्तियाँ, sadabahar का जो पौधा है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ज़रूर आप इसे उपयोग में लाइए। और आज की वीडियो में बताई गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए।